Hello guys, welcome to our channel Shiksha Alliance. Shiksha Alliance में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम भारतीय संविधान की सीरीज़ के तहत मूल अधिकार देख रहे थे और इसी का आज दूसरा पार्ट देखेंगे। और अब तक हमने मूल अधिकारों में चौदह से लेके है वो अठारह तक समानता का अधिकार है वो देख लिया था और होपफुली वो पिछला लेक्चर आपको पसंद आया होगा। और आज हम आर्टिकल उन्नीस से आगे कौन कौन से मूल अधिकार उसके बारे में है वो देखेंगे। और बात करते हैं स्वतंत्रता का अधिकार। और स्वतंत्र अधिकार है वो आर्टिकल 19 से लेके है वो 22 के बीच में है, यानी आर्टिकल 19, 20, 21 और 22 इन चार अनुच्छेदों में है वो स्वतंत्रता के अधिकार की है वो बात की गई, यानी व्यक्ति को है वो कुछ स्वतंत्रता दी गई है। अब यहाँ पे ध्यान रखना है स्वतंत्रता दी गई लेकिन ये स्वतंत्रता है वो असीमित नहीं है, यानी इन स्वतंत्रताओं की बात की जाए तो कुछ न कुछ इनके ऊपर है वो प्रतिबंध लगाए जा सकते हैं विशेष विशेष परिस्थितियों में। तो ऐसा नहीं है कि इनको है वो निरपेक्ष यानी पूर्णता है वो स्वतंत्रता प्रदान की गई, ऐसा नहीं है। किसी और के अधिकारों का भी हनन न करे, इसको भी है वो ध्यान में रखना होता है। और उन्नीस एक के तहत है वो छः स्वतंत्रता दी गई। अब यहाँ पे मूल बात एक ध्यान रखनी है कि जब मूल अधि संविधान था उसमें है वो सात प्रकार के स्वतंत्रताएं दी गई थी। और हमने देखा था कि जो संपत्ति का अधिकार पहले आता था उन्नीस एक छः के तहत, उसको है वो चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा है वो मूल अधिकारों की श्रेणी से हटाकर है वो विधिक अधिकारों की श्रेणी में डाल दिया गया। अगर यही सीरीज इंग्लिश में आ जाए तो इसको है वो एफ लिखा जाता है। और इस चीज़ का है विशेष तौर पर है वो ध्यान रखना है। और हमने आगे आने वाले आर्टिकल थर्टी वन में जो है राइट टू प्रॉपर्टी था जिसके बारे में उसको मेंशन किया गया था, हालांकि अब उसको है वो विधिक अधिकारों की श्रेणी में डाल दिया गया। तो ये ध्यान रखना है उन्नीस, बीस, इक्कीस और बाईस ये स्वतंत्रता के अधिकार है। और थोड़ा सा हम रिकैप कर लेते हैं पिछला वाला कि उससे पहले हमने क्या देखा था। तो पिछले लेक्चर हमने ये देखा था आर्टिकल चौदह विधि के समक्ष समानता है, आर्टिकल पंद्रह और इसमें धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग और इनके आधार पर है वो भेदभाव किसी भी नागरिक के साथ नहीं किया जाएगा। और आरक्षण संबंधित प्रावधान भी इसी में थे। और आर्टिकल सोलह था लोक नियोजन के अवसर में समानता, तो इनमें भी बात की जाए को तो निवास स्थान और मूल वंश जन्म इनके आधार पर है। जो आर्टिकल पंद्रह से मैंने कहा था कि आपको डिफरेंस याद रखना है दो वर्ड का, तो वो भी याद होना चाहिए। और लोक नियोजन के अवसर में समानता के बारे में। और आर्टिकल सत्रह है वो अस्पृश्यता है उन्मूलन से संबंधित है। और आर्टिकल अट्ठारह था वो था उपाधियों का, जिसमें ये था कि शिक्षा और सैन्य क्षेत्र के अलावा किसी अन्य क्षेत्र में है वो आप उपाधि नहीं दे सकते। और इसमें ये देखा गया था कि भारत रत्न, पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री वो पुरस्कार है न कि उपाधि है, तो वो इसके एक्सेप्शन है, वो ध्यान रखना है। और नेक्स्ट हम देखते हैं आर्टिकल उन्नीस एक और इसमें है वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, यानी अपना विचार रखने और उनको है प्रकट करने की है वो स्वतंत्रता है, लेकिन ये विचार किसी और के अधिकारों का हनन ना करे या राष्ट्र की एकता और अखंडता को है प्रभावित ना करे। ये भी ध्यान रखें। हम इसमें देखेंगे कि इस पे है वो प्रतिबंध किस आधार पर है वो लगाया जा सकता है। उसके पहले हम देख लेते हैं कि इसमें कुछ स्वतंत्रता है वो अंतर्निहित है, यानी डायरेक्टली नहीं है लेकिन इनडायरेक्टली वो इसी के तहत है वो आती है। राष्ट्रीय ध्वज फहराने की स्वतंत्रता, दूसरा है प्रेस की स्वतंत्रता, सूचना का अधिकार, चुप रहने का अधिकार और प्रदर्शन करने का अधिकार और विदेश जाने का अधिकार। अब प्रदर्शन यह वो शांतिपूर्ण आप कर सकते हैं, ठीक है। और इसमें ये कहा गया था कि उन्नीस एक में आप ये ये इसके अंदर स्वतंत्र नहीं थे। अब यहाँ ध्यान रखना है कि वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता ये असीमित नहीं है, इसमें कुछ आधार है जिनके आधार पर है वो प्रतिबंध लगा सकते हैं। तो हम देखेंगे आर्टिकल उन्नीस दो, उन्नीस दो में है वो उन्नीस एक का पे है वो कौन कौन सी प्रतिबंध आरोपित किया जा सकते हैं जिसके आधार पर इसको है रोका जा सकता है। तो सबसे पहले इसमें अगर बात की जाए तो सबसे पहले होगा राष्ट्र की एकता और अखंडता। राष्ट्र की एकता और अखंडता इसके आधार पर है वो इसको प्रतिबंधित किया जा सकता है या रोका जा सकता है, राष्ट्र की एकता एवं अखंडता। और दूसरा है सुरक्षा के आधार पर, और उसके बाद में आएगा लोक व्यवस्था, और उसके बाद में आएगा सदाचार, और यहाँ पे ये भी आएगा शामिल जिसमें कि न्यायालय की अवमानना को भी है वो इसके तहत है रखा गया है। अगर किसी न्यायालय की अवमानना भी है तो वो भी उसके आधार पर इसको है वो प्रतिबंधित किया जा सकता है। तो आर्टिकल उन्नीस दो में है वो इनके प्रतिबंधों से संबंधित प्रावधान है, लेकिन आर्टिकल उन्नीस क के लिए प्रतिबंध है उन्नीस दो में है वो उल्लेखित है। राष्ट्र की एकता और अखंडता, सुरक्षा, लोक व्यवस्था, सदाचार, न्यायालय की अवमानना, इनसे संबंधित है। इनके आधार पर है हम इनको प्रतिबंधित कर सकते हैं। आर्टिकल उन्नीस एक ख, इसमें है सभा एवं सम्मेलन करने की स्वतंत्रता। आप सभा एवं सम्मेलन कर सकते हैं। इसमें यह कि आप निरायुध हथियार यानी कोई हथियार आपके पास नहीं होना चाहिए और वो सभा है वो शांतिपूर्ण होना चाहिए और उस सभा में ऐसा नहीं हो कोई भड़काऊ भाषण दे जिससे राष्ट्र की एकता और अखंडता को खतरा हो। उस व्यवस्था उस हिसाब से ऐसा कुछ भी होना हो जिससे कि कहीं कुछ सांप्रदायिकता हिंसा हो या कुछ अन्य प्रकार की हिंसा हो, इस प्रकार के यहाँ पे सभा एवं सम्मेलन नहीं कर सकते, लेकिन आप शांतिपूर्ण तरीके से सभा और सम्मेलन कर सकते हैं। और इस पर भी है दो आधार पर है वो प्रतिबंधित आरोपित किए जा सकते हैं उन्नीस एक ख में। तो इसके तहत है वो प्रतिबंध लगाया जाता है आर्टिकल उन्नीस तीन के तहत। और इसमें है ये पहला तो एकता और अखंडता, यानी ऐसी कोई भी सभा और सम्मेलन न हो जिससे कि एकता और अखंडता प्रभावित हो। दूसरा है लोक व्यवस्था, यानी पब्लिक को कोई दिक्कत नहीं हो, उनको कुछ हिंसाजनक तरीके का सामना न करना पड़े और लोक व्यवस्था में कुछ अव्यवस्था नहीं फैले, उसको ध्यान में रखते हुए आप सभा एवं सम्मेलन कर सकते हैं। उसके बाद आता है उन्नीस एक ग, संगठन एवं संघ बनाने की स्वतंत्रता। संगठन एवं संघ बनाने की स्वतंत्रता, जैसे हम देखेंगे कि 97 अमेंडमेंट हुआ है और इसमें है सहकारी समिति, और इसके प्रकार आप दूसरे कुछ भी संगठन बना सकते हो और उसके आधार पर आप अपना, लेकिन इसमें तीन चीज़ों का है वो ध्यान रखना है। तीन चीज़ें हैं उसके आधार पर इसको है प्रतिबंधित किया जा सकता है। एक तो एकता और अखंडता आएगा ही, एकता और अखंडता, दूसरा लोक व्यवस्था भी आएगा, और तीसरा यहाँ देखना है कि सदाचार। ये तीनों पहलुओं को ध्यान रखना है और इनके आधार पर है वो प्रतिबंधित इनको किया जा सकता है। उसके बाद देखेंगे उन्नीस वन घ में घूमने की स्वतंत्रता, इसमें है घूमने की स्वतंत्रता। अब इस पे है वो आर्टिकल उन्नीस पाँच के तहत है वो प्रतिबंध, और ये हमने देखा था जो संगठन है इस पे जो प्रतिबंधित आरोप किए जाते हैं वो उन्नीस चार के तहत किए जाते हैं। अब यहाँ पे देखना है एक तो साधारण जनता का हित, एक तो साधारण जनता आ जाएगा। अब इसमें दूसरा ये चीज़ ध्यान रखनी है अनुसूचित जनजाति। अब देख लीजिए जैसे अंडमान एंड निकोबार में कुछ जातियां हैं जो कि बेहद संवेदनशील एरिया है, वहाँ पे आप घूमने के लिए जा नहीं सकते, वो प्रतिबंधित है, तो यही वो प्रतिबंधित है। और घूमने और फिरने की है वो बिल्कुल स्वतंत्रता है, लेकिन कुछ स्थानों पे आपको प्रतिबंधित किया जा सकता है। उसके बाद में उन्नीस वन र, इसके बाद देखेंगे उन्नीस वन ड़ निवास करने की स्वतंत्रता। अब यहाँ पे है आप कहीं पे भी निवास कर सकते हैं, बस सकते हैं। और पहले ये था कि जम्मू कश्मीर था वो भी एक्सेप्शनल था, लेकिन अब वहाँ पे भी आप रह सकते हैं, ज़मीन खरीद सकते हैं जो पुनर्गठन अधिनियम है, और उसके बाद वहाँ पे भी कोई इश्यू नहीं है। और इसको भी है वो देखा जाए तो ये उन्नीस पाँच के तहत है, सेम तरीके से वो प्रतिबंधित करने का आधार है, जिसमें कि साधारण जनता के हित और अनुसूचित जनजाति का हित, इसके आधार पर प्रतिबंधित किया जा सकता है। उसके बाद में है उन्नीस वन छः, और अब यहाँ पे ध्यान रखना है कि जो च है उसको हटा दिया था, वो था right to property, right to property जिसको आ, है वो फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट नाइनटीन सेवेंटी एट के द्वारा है वो हटा दिया गया। और उन्नीस वन छः में वो व्यापार करने की है वो स्वतंत्रता दी गई है।
और उसके बाद में देखेंगे कि दोष सिद्धि के संबंध में है वो आ, क्या प्रावधान किया गया है। आर्टिकल 20 में है वो दोष सिद्धि के संबंध में है वो संरक्षण की है वो बात की गई है, जिसमें कि दोष सिद्धि से संरक्षण, दोहरे दंड से संरक्षण और खुद के विरुद्ध है वो साक्ष्य आप देने के लिए कोई आपको बाध्य नहीं कर सकता है। नहीं, इसके बाद में है वो बेसिकली ध्यान रखनी है कि आर्टिकल 20 में है दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण। पहला है कि आपको दोष सिद्ध करने के संबंध में संरक्षण आप वकील वगैरह कुछ भी कर सकते हो। दोहरे दंड से नहीं, एक ही अपराध के लिए आपको कोई दो प्रकार से वो दंड नहीं दिया जा सकता है। अब यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखनी है, अगर कुछ कार्यालय में भ्रष्टाचार किया है तो वहाँ कार्यालय से निकालना तो वो न्यायिक नहीं दंड है, वो अलग तरह का दंड है। इसमें होता है कि अगर न्यायिक दंड है वो दो बार आप एक ही अपराध के लिए वो नहीं दे सकते हैं। और खुद के विरुद्ध है साक्ष्य देने के लिए संबंध में संरक्षण। कई जगह ये होता है कि नार्को टेस्ट वगैरह करवाना और कुछ और टेस्ट करवाना, तो उसमें है वो पहले उसकी सहमति लेना है वो ज़रूरी है। ऐसे ही आप उसको साक्ष्य देने के लिए, खुद के विरुद्ध साक्ष्य देने के लिए आप उसको बाध्य नहीं कर सकते। उसके बाद देखेंगे प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता, राइट टू लाइफ। और इसमें देखेंगे कि आर्टिकल 21 में है इसका प्रावधान किया गया है और इसके तहत है प्रत्येक व्यक्ति को एक गरिमापूर्ण जीवन जीने का अधिकार प्राप्त है। और यहाँ पे कुछ बीच में ये इश्यू रहा था कि इच्छा मृत्यु को दिया जाना चाहिए नहीं दिया जाना चाहिए। हालांकि इच्छा मृत्यु को है वो अब अलाउड कर दिया गया, लेकिन उसके लिए वो पैनल गठित किया जाएगा, वो उसको अप्रूव करेगा कि अब ये किसी भी परिस्थिति में वो उसका कुछ इलाज संभव नहीं है या कुछ विशेष परिस्थितियों में वो बोर्ड द्वारा अगर उसको अनुमति दी जाए तो है उसको इच्छा मृत्यु दी जा सकती है, उसका प्रावधान किया गया। लेकिन बाकी ये है कि कहीं पे भी उसको कुछ मृत्यु के लिए अधिकार नहीं है, बट उसको गरिमापूर्ण जीवन जीने का अधिकार आर्टिकल 21 के तहत है वो प्रदान किया गया है। अब यहाँ पे एक प्रावधान किया गया है कि आपातकालीन स्थिति हो या कोई भी स्थिति हो, आर्टिकल 20 और आर्टिकल 21 इनको है वो किसी भी परिस्थिति में है वो आप निलंबित नहीं कर सकते हैं। यानी इनको किसी भी स्थिति में भले आपातकाल लग जाए, कुछ भी लग जाए, इनको आप है वो प्रतिबंधित नहीं कर सकते हैं। अब प्राण एवं देख सकते हो तो कुछ अन्य इसमें निहित स्वतंत्र यानी अंतर्निहित कौन कौन सी है, तो एकांत में रहने का अधिकार है, जीविका उपार्जन करने का अधिकार है, शिक्षा पाने का अधिकार है, निःशुल्क विधिक सहायता पाने का अधिकार है और शिक्षा चिकित्सा सहायता पाने का, निःशुल्क खाद्य सामग्री और पर्यावरण संबंधित अधिकार। यानी जो पर्यावरण भी, भी है जीवन से संबंधित है, जैसे अभी कई जगह पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा है तो उसको कम करने की भी कोशिश की जा रही है और जो स्वच्छ पर्यावरण है देने का वो भी राइट टू लाइफ के तहत है वो मूल अधिकार आता है। उसके बाद देखेंगे गिरफ्तारी और निरोध की समस्या। अब यहाँ पे ध्यान रखना है कि कभी कंफ्यूजन होता था आर्टिकल 20 और 22 के अंदर, तो 20 में है वो देख लेते हैं। दोष सिद्धि के संबंध में है संरक्षण, ये आर्टिकल 20 में है, दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण। और आर्टिकल 22 में है वो गिरफ्तारी और निरोध के संबंध में संरक्षण है, और वो है दोष जो दोष सिद्धि के विरुद्ध है वो संरक्षण आर्टिकल 20 में है, और 22 में गिरफ्तारी है वो निरोध से संबंध में है संरक्षण प्रदान किया गया है। इसमें होता है कि सामान्य गिरफ्तारी के समय व्यक्ति को गिरफ्तारी का कारण जानने, वकील करने और 24 घंटे के अंदर मजिस्ट्रेट के सामने पेश करने का अधिकार होते हैं। याद देनी है, पेश करने का अधिकार। इसमें होता है जैसे बंदी प्रतिक्षण को सुना है, जो अगर न्यायालय रिट लगा सकता है अगर 24 घंटे के अंदर है वो मजिस्ट्रेट के सामने प्रस्तुत अगर नहीं किया जाता है तो। और सामान्यतः है कि अगर कोई सामान्य गिरफ्तारी है तो उसमें आप वकील भी कर सकते हैं और आपको 24 घंटे के सामने, 24 घंटे के अंदर अंदर मजिस्ट्रेट के सामने आपको पेश किया जाएगा। ये होता है सामान्य गिरफ्तारी के संरक्षण में। और अब देखते हैं कि निवारक निरोध के तहत अगर कोई व्यक्ति है वो गिरफ्तार होता है तो उसको ये चीज़ें, उसको ये होता है निवारक निरोध का यही है कि अपराध को करने से रोकना, कुछ कृत्य को करने से पहले ही उसको है वो संभावना के तहत उसको अब गिरफ्तार कर लिया जाता है। और ज़्यादा से ज़्यादा आप इसको है वो 3 माह के लिए रख सकते हैं। उसके बाद है वो अगर ज़्यादा रखना है तो वो समिति, सलाहकार समिति होगी, वो उसको है वो डिसाइड करना कि आगे क्या करना है। लेकिन अगर सामान्यतः देखा जाए तो 3 महीने के लिए ही रखा जाता है। होपफुली आपको ये सारे आर्टिकल जो पसंद याद होंगे होंगे। Please do like, share and subscribe our YouTube channel Shiksha Alliance. और आप हमें Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं और हमें Facebook Page पे भी फॉलो कर सकते हैं और Telegram पे भी फॉलो कर सकते हैं। Thank you for watching.